खबर सिर्था से जहां लुटेरे बेखौफ हो गए हैं और लगातार पेट्रोल पंप को निशाना बना रहे हैं नैशनल हाईवे नमबर 9 पर लुटेरों ने पिछले 3 दिन में 2 पेट्रोल पंप पर लूट की वारदात को अंजाम दिया है देर रात करीब 5 लुटेरे आई 20 कार में सवार होकर पेट्रोल पंप पर पहुचे और पेट्रोल पंप से करीब 2 लाख रुपे एक लैप टॉप दो मुबाइल चीन कर फरार हो गए लेकिन लुटेरों की ये करतूत पेट्रोल पंप पर लगे CCTV में कैद हो गई फिलाल पूलस नमाम लदरज कर लिया है और CCTV फोटेज के आदार पर लुटेरों की तलाश में जुट गई है तो पेट्रोल पंप पर लूट हुँ है उसकी तस्वीरे आप देख रहे हैं सेरसा में पेट्रोल पंपर लूट की तस्वीरे आप देख रहे हैं ये अपने टीवी स्क्रीन पर किस तरीके से बंदुक की नौक पर नकाब पोश्च ने ये लूट की वारदात को अंजाम दिया है अपर आदी किस कदर बेखौफ हैं उसकी तस्दीक कर दिये घटना और ये लूटे रे चार चार की संख्या में लूटे रे अंदर आये सिसीटी पे पूरी खटना कैद हुई है और ये देखिए पहले डरा धमका कर इन्होंने वहाँ पर जो सारे पैसे हैं वो लूटे इनकी संख्या चार से पांच इन तस्वीरों में नजर आ रही है और ये पैसे लूट कर यहां से फरार हो गए पैट्रोल पंपर लूट की ए घटना सिसीटी वे कैमरे में अफ्कायद हुई है आप देख रहे हैं कि बंदूक की नोख पर इस लूट की वारदात को अंजाम दिया गया है बलजीत सिंग हमारे साथ हमारे सम्वाद होता जुड़ गए हैं बलजीत सीचे टीवे कैमरे में तस्वीरे कैद हुई हैं बदमाश किस कदर बेखौफ हैं जी बिलकुल ये दूसरे दिन की गटना है परसों भी यही इसी रोड पर एक पेट्रॉल पर 40,000 रुपे लूट लिए गए थे और कल फिर लेड़ लाकर भी लूट लिए गए हैं बलजीत ये जो पूरा वाकिया है इसके बारे में क्या कुछ जानकारी है इनके हाथ में हम देख रहे हैं कि सभी के हाथ में पिस्टल है या फिर जो दूसरे हतियार है वो नजर आ रहे हैं और कितने बजे की इखटना है तो बलजीत हमारे समवज़ता जानकारी दे रहे थे पेट्रोल पंप पर लूट की तस्वीरें ये सीसी टीवी वे खैद हुई हैं तीन से चार की संक्या में पहुँचे नकाब पोश्बदमाशों ने इस लूट की वारदात को अंजाम दिया है जाकाब पोश्बदमाश।